लव अफेयर्स, शादी और शादी के बाद जीवन कैसा रहेगा, हाथ की ये रेखाएँ ये सारे राज आपके ज़िंदगी के खोलते हैं। दोस्तों, हर किसी को अपने फ्यूचर, अपनी लव लाइफ, अपनी मैरिज लाइफ के बारे में जानने का बहुत ही क्रेज़ होता है। सबको उत्सुकता होती ही है कि हमारी शादी लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज होगी और क्या शादी के पहले अफेयर्स रहेंगे या शादी के बाद भी कुछ लोगों के अफेयर्स होते हैं तो वो रहेंगे। वह कौन सी रेखा है जो ये सारे राज आपके खोलते हैं? आप भी अपने हाथों में ये रेखाओं को देखते हुए चेक करें कि आपके हाथ की रेखाएँ क्या कहती हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनीषा और आप सभी का स्वागत है आपके खुद के चैनल में। आज मैं लेकर के आई हूँ शादी की रेखा। अभी शादी का सीज़न भी चल रहा है और इससे पता भी चलेगा कि अगर आपकी शादी जिसके साथ हो रही है या होने वाली है उसके साथ आपकी लव लाइफ या मैरिज लाइफ कैसी रहेगी। दोस्तों, हाथों में सबसे छोटी उंगली यानी कि कनिष्ठा उंगली के ठीक नीचे बुध पर्वत का स्थान कहलाता है। इसी बुध पर्वत के आखिर साइड में कुछ इस तरह की रेखाएँ आपको दिखाई देंगी और यही रेखाएँ आपकी लव लाइन या लव लाइफ को बताती हैं। हर व्यक्ति की लव लाइफ और मैरिज लाइफ उसके लिए खास होती है। करियर लाइफ की तरह ही लोग अपनी मैरिज लाइफ के बारे में भी जानने के लिए बेहद इच्छुक होते हैं, क्योंकि ये व्यक्ति के जीवन का अहम अंग होता है। हाथ की लकीरों से आप अपनी लव लाइफ से जुड़ी खास बातों को जान सकते हैं। तो दोस्तों, आज जानते हैं कि हाथ की ये रेखाएँ आपके प्रेम जीवन के बारे में क्या संकेत देती हैं। कहाँ होती हैं ये रेखाएँ? हथेली में सबसे छोटी वाली उंगली के ठीक नीचे वाला स्थान बुध पर्वत का होता है और इसी बुध पर्वत के आखिर साइड में कुछ इस तरह की रेखाएँ आपको दिखाई देंगी और यहाँ पे पता चलेगा आपके प्रेम संबंधों और वैवाहिक जीवन के बारे में। विवाह रेखा एक भी हो सकती है और उससे अधिक भी। इसका ये मतलब नहीं है कि आपकी एक से ज़्यादा शादी होंगी या फिर एक से ज़्यादा जीवन में कुछ पड़ाव आएँगे। दोस्तों, ये रेखाएँ अगर एक से ज़्यादा हैं तो इसका यह मतलब होता है कि आपकी शादी तो होगी, लेकिन हो सकता है कि आपकी शादी से पहले अफेयर भी हों, ये वो रेखाएँ दर्शाती हैं, या फिर शादी के बाद भी अफेयर होंगे, या फिर वो सक्सेस नहीं भी होंगे, लेकिन रेखाएँ जो हैं वो बन जाती हैं दोस्तों। तो अगर बुध पर्वत के पास ऐसी तीन चार रेखाएँ हैं तो इसका यह भी मतलब है कि आपकी शादी कहीं फिक्स हुई है, होते होते कट गई है, तो भी उसकी रेखा यूं ही बनी रह जाती है, उसका यह मतलब भी है। और अगर शादी की एक रेखा स्ट्रेट है, डार्क है, बगल में एक और रेखा सेम बनी है, इसका मतलब है कि लाइफ लॉन्ग एक अफेयर रहेगा। व्यक्ति के हाथ में विवाह रेखा की संख्या जितनी अधिक होगी उतने ही व्यक्ति के अफेयर्स माने जाते हैं। यानी अगर किसी के हाथ में तीन रेखाएं हैं, उनमें से दो रेखाएं छोटी और हल्की हैं और तीसरी गहरी, इसका मतलब है कि व्यक्ति के दो अफेयर के बाद शादी होगी। आप चेक करते रहें कि आपके हाथ की रेखाएं क्या कहती हैं। इन रेखाओं में जो रेखा सबसे स्पष्ट होती है वही विवाह रेखा कहलाती है। जिनके हाथ में विवाह रेखा गहरी और स्पष्ट होती है उनका वैवाहिक जीवन उतना ही खुशनुमा होता है, उनका लाइफ पार्टनर के साथ रिश्ता काफ़ी प्रगाढ़ होता है, बहुत अच्छा अटैचमेंट होता है। वहीं जिनकी हथेली में ये रेखा टूटी हुई होती हैं उनके वैवाहिक जीवन में अड़चने आती रहती हैं। अगर आपकी विवाह रेखा गुरु पर्वत तक जाती है उसकी शाखा, तो यह अति उत्तम होता है और बेहद ही यह अच्छा माना जाता है। और जिन पुरुष के बाएं हाथ में दो विवाह रेखा होती है और दाएं हाथ में एक विवाह होती है, तो ऐसे लोगों को अच्छी पत्नी प्राप्त होती है। इनका वैवाहिक जीवन काफ़ी खुशहाल रहता है। अगर विवाह रेखा में से दो रेखाएं निकल रही हों तो यह अच्छा संकेत नहीं होता है, इससे शादी के टूटने का भय रहता है। अगर किसी स्त्री के हाथ में विवाह रेखा के पास अगर कोई द्वीप या चिन्ह बना है तो विवाह में किसी तरह का धोखा मिलने की संभावना रहती है। विवाह रेखा का झुका होना भी दोस्तों शुभ लक्षण नहीं माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति की विवाह रेखा पर क्रॉस या तिल का निशान बना हुआ हो तो भी शुभ नहीं माना जाता है। ऐसे जातकों के वैवाहिक जीवन में परेशानियां आती रहती हैं। विवाह रेखा अगर लंबी हो और वह सूर्य पर्वत तक जाए तो ये रेखा संपन्न और समृद्ध जीवन साथी का प्रतीक होती हैं। यानी कि उनके जो पति होंगे, अगर किसी स्त्री के हाथ में है तो काफ़ी संपन्न परिवार से होंगे, वो बहुत ही अच्छे परिवार में उनकी शादी होती है।
अगर आपकी विवाह रेखा गुरु हृदय रेखा को टच करते हुए गुरु पर्वत और शनि पर्वत के बीच में जाती है, इसका मतलब है आपका अरेंज मैरिज होगा। और अगर यही पर्वत, अगर विवाह रेखा हृदय रेखा को टच करते हुए गुरु पर्वत को जाती है तो आपके लव मैरिज के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बने होते हैं दोस्तों। और यह अगर यह रेखा आगे जा कर के शनि पर्वत की तरफ झुक जाती है तो यह अच्छा फल नहीं देती है, यानी कि जीवन में बहुत सारी अड़चनें आती ही रहती हैं। इस चीज़ का ध्यान दें और अपने हाथों में चेक करें कि आपकी कौन सी रेखा कहाँ पहुँच रही है। क्या वह गुरु पर्वत तक पहुँच रही हैं, क्या वह शनि और गुरु के बीच तक पहुँच रही हैं। तो दोस्तों, यह हस्तरेखा विज्ञान बेहद ही रोचक जानकारियाँ देता है हमारे जीवन के सुलझे उलझे कुछ सवालों के, और हर कोई चाहता है
उसे ये जानकारी प्राप्त हो। और अगर आपको ऐसी जानकारी और चाहिए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।